टिकैत ने भाजपा सरकार पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि यूपी चुनाव से पहले देश में काफी गड़बड़ी देखने को मिलेगी, इसलिए बीजेपी से बचकर रहना पड़ेगा। टिकैत ने कहा है कि हिमाचल में किसान का सेब बीस से बाईस रुपए तक बिक रहा है, वहीं बड़े बड़े गोदाम वाले सौ से एक सौ पचास रुपए में सेब बेच रहे हैं। किसान का गेहूं बीस रुपए में बिकता है और मॉल में आटा सत्तासी रुपए किलो मिलता है। किसान का बाजरा बारह रुपए किलो बिकता है और आटा साठ रुपए किलो मिलता है। जिस तरह से देश में गोदाम बनाए जा रहे हैं, उनसे देश के हालात और भी ज्यादा खराब होंगे।
इनकी बात करेगा, आप बचकर रहना, इससे खतरनाक पार्टियां नहीं हो सकती जिसने अपने लीडरों को अंदर बंद कर रखा है। कहां है लाल कृष्ण आडवाणी, कहां है मुरली मनोहर जोशी, जो स्टेज पर आकर कहते थे कि स्वदेश जागरण के मंच में बात करते थे, ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करते थे, पेस्टिसाइड आउट फॉर इंडिया की बात करते थे, कहां गए? आज उनके घरों पे पुलिस लगा रखी है, उनके घर के अंदर कोई प्रेस के लोग नहीं जा सकते। एक बयान देने की हैसियत उनके बुजुर्गों की नहीं है, उन्हें घर में कैद कर रखे हैं। अंदर जिन्होंने पार्टी बनाई थी वे घरों के अंदर कैद हैं। ये बीजेपी के लोग ये कह रहे जी आप हमारी पार्टी, भाई तुम्हारी पार्टी का अपने नेताओं को छुटवाओ, पहले उनसे बयान दिलवाओ, इस किसान मोर्चे के संबंध में उनसे बयान दिलवाओ। आपके तो नेता कैद में है, तो ये हमको या किसी को छोड़ देंगे? तो ये आपको ये आंदोलन तेज करने पड़ेंगे, अपने आंदोलन शांतिपूर्ण तरीके से करने पड़ेंगे। मुजफ्फरनगर की जो पंचायत है वह संयुक्त मोर्चे की पंचायत है और वहां पे कड़े निर्णय संयुक्त मोर्चे के फैसले वहां पे होंगे जो पूरे देश भर में लागू करेंगे। तो कह रहे हैं प्रधानमंत्री कि आमदनी दुगनी होगी दो हज़ार बाईस में, और हम भी यही कह रहे हैं कि हम अपनी फसल पहली जनवरी से देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि फसलों के रेट दुगने होंगे। हम जो कणक बेचते हैं उसका भाव चार हजार रुपए क्विंटल होगा, जो जीरी बेचते हैं उसका भाव अड़तीस सौ रुपए क्विंटल होगा, जो हम मूंग बेचते हैं उसका भाव चौदह हजार रुपए क्विंटल होगा। ये देश के प्रधानमंत्री ने कहा। ये कहना पड़ेगा, जब उनके लोग आपके बीच में गांव में आएंगे ये प्रचार करना पड़ेगा।